21 जनवरी पुत्रदा एकादशी के दिन, महिलाएं बिना किसी को बताएं, बिना चुपचाप तुलसी के नीचे. यह एक चीज इस एकादशी पर भगवान विश्नु और मा लक्ष्मी की असीम कृपा बरसने वाली है. और अगर इस दिन आप चुपचाप किसी को बिना यह एक चीज बांध देते हैं, तो आपकी सभी समस्याओं का हल संपूर्ण रूप से हो जाएगा. दोस्तों, एक साल में करीब 24 एकादशी पढ़ती है. सभी एकादशियों में सबसे बड़ी मानी जाती है. इसलिए इस दिन तुलसी से जुड़ा यह अचु कुपाए आप की हर परेशानी को हल कर देगा. चाहे वह धन को लेकर हो या सेहत या संतान की प्राप्ती को लेकर. इसलिए दोस्तों, वीडियो को आखिर तक जरूर देखें तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि एकादशी की तिथी का प्रारंब हो रही है, कब समाप्त हो रही है और व्रत आपको कब धारन करना है? तो देखिए, पौश मास की शुकल पक्ष की एकादशी तिथी प्रारंब हो रही है, 20 जनवरी को शाम 7 बच कर 26 मिनट पर और समाप्त होगी, 21 जनवरी को शाम 7 बच कर 27 मिनट पर. ऐसे में व्रत हम कब धारन करेंगे? आईए जानते हैं दो प्रियास्त का समय रहेगा. शाम को 6 बच कर एक मिनट पर. का बात करें कि पौश पुत्रदा एकादशी, व्रत का पारन आपको कब करना है? तो देखिए, एकादशी व्रत का पारन किया जाता है, द्वादशी तिथी में और द्वादशी तिथी प्रारंब हो रही है. 21 जन 9 बज कर 30 मिनट तक और यह दिन बहुत महत्वपूर्ण है, जैसा कि आप सभी जानते हैं. 22 जनवरी को भगवान श्री राम लल्ला के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होगी, तो यह दिन अत्यंत श्रेष्ठ है. और दोस्तों, अगर आप भी अपने जीवन में भगवान श कभी भी धन की कमी न होने देना. दिन सच्ची श्रद्धा और भक्ति भाव से भगवान विश्णु की पूजा करने से सभी मनो कामनाय पूर्ण होती हैं दोस्तों. भारत वर्ष में ही नहीं, संसार के लगभग अधिकांश देशों में तुलसी को पवित्रता की से देखा जाता है. अनेक ओश्धीय गुणों से भरपूर, तुलसी का धार्मिक महत्व भी है, अनेक धार्मिक अनुष्ठानों और तांत्रिक प्रयोग में इसका उपयोग होता है. पुराणों में तुलसी को भगवान विश्णु की पत्नी होने का गौरव मिला है. इसी क तुलसी के पौधे में बांध देना. यह एक चीज हजार गुना होगी. धन में वृद्धी इसके बिना तुलसी का पौधा अधूरा होता है. भगवान श्री कृष्ण ने स्वयम की थी तुलसी की पूजा और बताया था ये रहस्य दोस्तों. तुलसी का पौधा तो प्रत से देना चाहिए. तुलसी के पास कौन सी वस्तू को रखना शुब होता है. आदि कई महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना आवश्यक होता है. इसके अलावा अगर आप तुलसी के नीचे यह एक चीज बांध देते हैं, तो आपको मान तुलसी का धेर सारा आशीरवाद म होता है. पुराणों के अनुसार तुलसी में देवी लक्ष्मी का वास होता है और नियमित रूप से इस पौधे की पूजा करने से लाभ भी अवश्य मिलता है. लेकिन यदि आप तुलसी को घर में रखने के साथ ही उसके नीचे यह एक चीज बांध देते हैं, तो आपको तुलसी लगाने का कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है. क्योंकि इस एक चीज के बिना तुलसी अधूरी मानी जाती है. यह चीज तुलसी को संपूर्ण बनाती है. इसी लिए शास्त्रों में इसका सबसे अधिक महत्व बताया गया है. दोस्तों, भारत में ही नहीं ब बहुत महत्व बताया गया है. प्रत्येक धार्मिक अनुष्ठान हो अथ्वा कोई पूजा हो. उसमें तुलसी का प्रयोग अवश्य किया जाता है. विश्नु पुरान में तुलसी को भगवान विश्नु की पतनी कहा गया है. इसी कारण से तुलसी जगत जननी है. तुलसी पर ब्रम्ह, विश्णु और महेश, यानि की तृदेव का निवास होता है और तुलसी की पूजा करने से सभी पाप उसी प्रकार से नश्ट हो जाते हैं, जैसे सूर्य के उदय होने पर रात्री का अंधकार नश्ट हो जाता है। भगवान विश्णु किसी भी प्रकार का भोग स्विकार नहीं करते हैं, इसी लिए प्रत्येक घर में तुलसी का पौधा अवश्य होना चाहिए। अगर आपके घर में तुलसी है, तो सुख, शांति और सम्रिध्ध के लिए तुलसी मा को चुनरी अवश्य चढ़ानी चाहि कि तुलसी का पौधा चुनरी के बिना अधूरा होता है। तुलसी केवल एक पौधा नहीं है, बलकि वह देवी है, विश्णु पत्नी है, उन्हें हम अपनी माता मानते हैं, इसी लिए तुलसी को चुनरी अवश्य ही चढ़ानी चाहिए। इससे पति-पत्नी में प्रेम और विश्वास बढ़ता है। घर में रहने वाली महिलाएं सदा सुहागिन और सौभाग्यशाली रहती हैं। लेकिन तुलसी को चुनरी चढ़ाते समय आपको यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि आप तुलसी को लाल रंग की चुनरी चढ़ाएं। लाल रंग का संबंध म चुनरी कभी नहीं चढ़ानी चाहिए। आप तुलसी पर हरे रंग की पीले रंग की अथवा नीले रंग की चुनरी चढ़ा सकते हैं। लेकिन कई लोग पुरानी फटी हुई चुनरी तुलसी पर बांध देते हैं। ऐसा करना भी अशुब होगा। तुलसी पर नई चु तुलसी को बिना चुन्री के कभी न रखें। अगर चुन्री पुरानी हो जाए तो चुन्री को एका दशी के दिन ही बदलना चाहिए। तभी इसके शुब फल प्राप्त होते हैं। इसलिए तुलसी के पौधे के पास आपको अपने मुख से अपशब्द नहीं बोलने चाहिए। तुलसी के नीचे बुझा हुआ दीपक रखना अशुब माना जाता है। जिस स्थान पर भी तुलसी का पौधा होता है। उस स्थान को हमेशा ही स्वच रखना चाहिए। इसलिए नियमित रूप से तुलसी के पौधे का पास साफ सफाई का ध्यान रखें। तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। साथ ही तुलसी के गमले में अन्य किसी भी प्रकार का पौधा भी लगाना अशुब होता है। तुलसी के पौधे के पास कपड़े भी नहीं सुखाने चाहिए। अन्य था, कपड़ों से गंदा पानी तुलसी के पौधे पर गिर सकता है। ध्यान रहे, तुलसी के पौधे को नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए। इस से तुलसी का अपमान होता है। यदि तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाते हैं, तो उन्हें कचरे में नहीं फेंकना चाहिए। उन पत्तों को आप तुलसी की मिट्टी में दबा दें, रविवार के दिन। तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ना चाहिए और रविवार को तुलसी को जल भी नहीं चढ़ाना चाहिए बाकी अन्य दिन नित्य बिना चुके तुलसी को सुबह जल देना चाहिए और शाम के समय एक दीपक जलाना चाहिए अकसर महिला इसनान के बाद अपने बाल खुले गर में तुलसी का पौधा लगाते समय ध्यान रहे कि आप इसके लिए गंदी मिट्टी का उप्योग ना करें। गर में तुलसी का पौधा कभी चूकना नहीं चाहिए। उसे नित्य जल देकर हरा भरा रखना चाहिए। तुलसी में कभी भी किसी प्रकार के केमिकल नहीं डालने चाहिए। केवल खाद्य पदार्थ और गोबर का प्रयोग करना चाहिए। साथ ही इस बात का खयाल रखें कि तुलसी में मकडी के जाले अथवा कीडे नहीं लगने चाहिए। ऐसे स्थान पर लक्ष्मी वास नहीं करती है। शास्त्रों के अनुसार मासिक धर्म के दौरान, महिलाओं को तुलसी के पौधे में पानी नहीं डालना चाहिए। और तुलसी को स्पर्ष करना भी वर्जित है। तुलसी को बिना स्नान किये, जल नहीं देना चाहिए। और पैरों में चप्पल आदी पहन कर भी तुलसी को जल न दें। तुलसी को जल देते समय ध्यान रहे कि वह जल आपके पैरों पर न पड़े। इससे तुलसी का अपमान होता है। श्री कृष्ण कहते हैं, नित्य तुलसी के दर्शन से मनुष्य को स्वर्ग की प्राप्ती होती है और तुलसी पत्र के सेवन से उसके सभी पाप नश्ट हो जाते हैं। तुलसी का पौधा हमेशा ही घर के सामने लगाना चाहिए। इससे पूर्व अथवा उत्तर दिशा में लगाना सबसे अधिक शुब होता है। तुलसी के पास मरुस्थलिय पौधे रखना बेहद अशुब माना जाता है। ऐसे पौधों से नकारात्मक उर्जा निकलती है। तुलसी का पौधा सजावट के नाम पर घर में रखते हैं। लेकिन शास्त्रों में केले के पौधे का विशेश महत्व बताया गया है। अगर आप तुलसी के पास केले का पेड लगा देते हैं, तो आपको कई गुना अधिक लाभ प्राप्त होंगे। केले के पेड में भगवान विश्नु का वास होता है। इसे तुलसी के पास लगाने से घर में सुक सम्रिद्धी आती है। साथ ही जिस स्थान पर भगवान विश्नु का वास होता है, वहाँ पर लक्ष्मी खुद चल कर आती है। दोस्तों, अगर आपको तुलसी के पौधे में शाली ग्राम भी अवश्य रखना चाहिए, तुलसी के गमले में शाली ग्राम रखने से तुलसी का और भी अधिक शुभ प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। शालिग्राम भगवान विश्णु का निराकार रूप माना जाता है। ये काले रंग का पत्थर होता है जिसे विलक्षण और मूल्यवान माना गया है। इसे अगर आप तुलसी के गमले में रखेंगे तो आपके घर से संपूर्ण नकारात्मक उर्जा नष्ठ हो शालिग्राम में अल्प मात्रा में सोबरन भी होता है। ये पत्थर उत्तर की गंड की नदी में पाए जाते हैं। इसी लिए अगर आप शालिग्राम तुलसी के पौधे पर हैं तो भगवान विश्णु के साथ आपको मा लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। आपके घ गर तीर्थों के समान श्रेष्ठ होता है। नित्य शालिग्राम के दर्शन और पूजन से सभी प्रकार के भौतिक सुखों की प्राप्ती होती है। यह स्वयम्फू होने के कारण इसकी प्राण प्रतिष्ठा करने की आवश्यक्ता नहीं होती। इसे अगर तुलसी के पास रख कर इसकी पूजा रोज की जाती है तो व्यक्ति को धन संबंधी कोई समस्या नहीं आती है। विश्णु पुरान के अनुसार, मृत्यु के समय, शालिग्राम के चरण, अमृत का जल सभी पापों से मुक्ति दिलाता है। वह मृत्यु के पश्चात बैकुंठ चला जात यह चरण, अमृत, ओश्धी के समान है, जो इसका सेवन करता है, उसे मौक्ष मिल जाता है। कुछ लोग चरण, अमृत लेकर अपने सिर पर हाथ फेड़ देते हैं, बलकि शास्त्रों में ऐसा करने का उलेख नहीं किया गया है। चरण, अमृत, हमेशा दाएं हाथ से श्र प्राप्त नहीं होता है। घर में केवल एक ही शालिग्राम की पूजा करनी चाहिए। पुराणों में कहा गया है, भगवान विश्णु की मूर्ती से कई ज्यादा उत्तम होता है। शालिग्राम की पूजा करना शालिग्राम को चंदन लगा कर उस पर एक तुलसी का पत्त प्रति दिन शालिग्राम को पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। ऐसा करने से सभी जन्मों के पापनश्ठ होते हैं। शालिग्राम सकारात्मक्ता और सात्विक्ता का प्रतीक होता है। भूल से भी ना करें, इससे आपको विपरीत परिणाम भोगने पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप भी तुलसी के गमले में ये चीज़ें अवश्य रखें और सच्ची श्रद्धा से तुलसी के पौधे की देखभाल करें। मा, लक्ष्मी, आपके जीवन मे सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।